Himachal में बारिश और बाढ़ के कारण काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिला है। हमारे साथ हिमाचल कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष और लोकसभा सांसद प्रतिभा सिंह मौजूद हैं। मैम, जिस तरीके से हिमाचल में नुकसान हुआ है, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, किस तरीके से आप इस नुकसान को देखती हैं? दिल्ली दौरे पर पहुंचे, केंद्रीय मंत्री से मुलाकात आप करेंगे।
देखिए, अभी तो अनुमान लगाना बहुत कठिन है कि कितना नुकसान हुआ है, पर जहाँ तक हम अनुमान लगा पाए हैं, हमने मंडी और कुल्लू जहाँ तक और मनाली, जहाँ पर बहुत बड़ी त्रासदी आई है, सारे हमारे नेशनल हाईवेज टूट गए, हमारी कनेक्टिविटी लोगों से टूट गई है, हमारे जो वहाँ पर किसान बागवान रहते हैं उनके खेत बह गए, उनके जो उनका एक आय का साधन था, चाहे वो सेब का फल हो या जो भी वो कर रहे थे अपना रोजगार, उसमें बहुत बड़ी क्षति हुई है। लोगों के घर मकान टूट गए इस बारिश से। तो अभी इन बातों को देखते हुए मैंने वहाँ का दौरा किया था। पहले मंडी में मैं गई, वहाँ पर बहुत बड़े बड़े हमारे पुल, जो कम एक पुल तो 1923 का बना हुआ था, वो पुराने पुल भी बह गए। छोटी छोटी पुलियाँ जो एक गांव से दूसरे को कनेक्ट करती थी, वो पुलियाँ भी बह गई है। और कई गांव में तो because इतनी ज़्यादा बारिश हुई है, बिजली के खंभे टूटने की वजह से वहाँ पर बिजली का, का नुकसान हुआ है, जिसकी वजह से हम मोबाइल कनेक्टिविटी भी नहीं कर पाए और ना ही लोगों से बात कर पाए। वहाँ जाना तो असंभव है क्योंकि दरिया अभी बहुत बड़ी हुई है, तो वहाँ जा भी नहीं पाए हैं। तो मैंने प्रशासन से ये आग्रह किया है कि किसी तरह से आप ये कोशिश करें कि वहाँ लोगों को हम कम से कम राशन और आ, उनकी जो ज़रूरत की चीज़ें उसको पहुँचा पाए। तो उनका जवाब आया कि जी हमने वो सारा राशन पानी इकट्ठा किया हुआ है, because और कोई साधन नहीं है, हेलीकॉप्टर से ही हम चाह रहे हैं कि उसको वहाँ तक पहुँचाया जाए, क्योंकि कई गांव तो 20-20, 25-25 किलोमीटर चलकर फिर वहाँ पहुँचा जाता है। तो उसके लिए उन्होंने कहा जी हेलीकॉप्टर, क्योंकि कल बहुत बड़ा एक मौसम ख़राब था, वहाँ पर मिस्ट थी, धुंध थी, जिसकी वजह से हेलीकॉप्टर फ्लाई नहीं कर पाया। आज शायद थोड़ा मौसम खुला है, तो वो अगर वो पहुंचा पाए होंगे तो लोगों को उससे उसकी राहत मिलेगी।
मैम, लगातार आप जहां तक आप पहुंच सकती हैं आप पहुंच भी रही थी, जिस तरीके से नुकसान हुआ है, कल से मानसून सत्र की शुरुआत है, तो हिमाचल को लेकर कोई बड़ी बात है, कोई बड़ा मुद्दा आप सदन में रखते हुए नजर आएंगे?
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा तो आज हमारा यही विषय है कि जो हिमाचल में नुकसान हुआ है उसको हमने आदरणीय प्रधानमंत्री जी से आग्रह करना है कि हमारी आ, स्टेट को आपदा स्टेट घोषित किया जाए, ताकि वो तुरंत वहाँ पर इसके अलावा भी धनराशि तुरंत उपलब्ध करवाएं, ताकि हम लोगों को कम से कम बेसिक उनकी नीड्स, खाना रहना तो उपलब्ध करवा पाएँ। क्योंकि कई जगह है जो बिल्कुल भी लोग एक कपड़े में जोड़ा जो उनका पहना उसी में निकल पाए और वो कुछ ना बचा सके अपना घर का, और वो पानी सारा उनका घर मतलब सभी चीज़ों के समेत वो घर को भी उन्होंने नुकसान किया।
धन्यवाद मैम Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थी कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष और लोकसभा सांसद प्रतिभा सिंह। जिस तरीके से हिमाचल में बारिश और बाढ़ के कारण काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, इसको लेकर ये सेशन में अपनी बातें रखेंगी और उन्होंने पीएम मोदी से भी अपील की है कि इसको राष्ट्रीय आपदा घोषित करके यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा धनराशि यहाँ तक पहुँचाया जाए, जिसको लेकर नेशनल हाईवे की बात करें या फिर जिन लोगों के घर टूट गए उनकी बात करें, उनको मुआवजा दिया जा सके। मेरे सहयोगी जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.